हाई गाईरीज वेलकम बैक टू माई चैनल मैं शीवानी कैसे हो आप सब आई हो पच्छे होगे कमर दर्द की परिशानी किसी भी उम्र में हो सकती है कई बार भारी चीजों को उठाने की वज़े से बहुत जादा वर्क आउट करने की वज़े से यह जादा देड़ तक लेकिन कुछ दिर बाद यह जादा प्रॉब्लम से शीवा बाइन शीड़ पर संब्सक्राइब दर्द आप बहुत जादा की परण गाई हो छेड़नी अगर डर्द करते लोगे में गुपसर प्रॉब्लम्स का सामना पड़ रहा है तो आप सद्धे बाक्टर से गर सकते हैं या फिर आप घरेलू अगनुस्खों को अपना करके इस समस्या से छुट्टी पा सकते हैं तो चलिए जानते हैं वो घरेलू नुस्खी हैं क्या जो आपके कमर दर्द से छुट्टी दिलाएंगे और आप फिर से पहले जासे हो जाएंगे कमर दर्द या फिर किसी भी प्रकार के दर्द को ठीक करने के लिए आद्रग का यूज़ कर सकते हैं अद्रग बहुत सारे बीमारियों को ठीक करने में असरदार है सरदी, जुखाम, पाचन जैसी समस्याओं को दूर करने के साथ या कमर दर्द को दूर करने के लिए भी काफी लाव दायक है दर्द से छुटकारा पाने के लिए आप इसका किसी भी तरीके से यूज़ कर सकते हैं आप चाहें तो इसका सीधे काढ़ा बना कर पी सकते हैं या कमर दर्द या अन्य किसी भी प्रकार के दर्द को ठीक करने में कारागार होगा कमर दर्द के मरीजों को अपने डायट में सेंधा नमक जरूर सामिल करना चाहिए सेना नमक हल्स के लिए काफी फायदेमन्द होता है। आप इसका उज़ किसी भी तरीके से कर सकते है। आप इसको अपने खाने में, सैलेड में यूज करिए। और आप इसे शिकाई भी कर सकते है। आपको पानी गर्म कर लेना है और उसमें एक चमसेना नमक डाल लेना है और जहां भी आपको दर्द हो रहा हो अगर आपको घुटने में भी दर्द हो रहा हो तो सेना नमक उसे भी दूर करेगा अपने कमर के दर्द को ठीक करने के लिए इस पानी से अपने कमर में सिकाई करिए कम से कम आपको ये सिकाई 10 से 15 मिनट करनी होगी ऐसा करने से आपके कमर दर्द की समस्या जल्दी ही दूर हो जाएगी क्या आपको पता है कि मेथी दर्द को दूर करने के लिए कितना असरदार है कमर दर्द को दूर करने के लिए आप मेथी का भी यूज कर सकते हैं पुराने समय में लोग जब औरतों की डिलेवरी हो जाती थी तो उन्हें मेथी का लड़ू जरूर खिलाते थे मेथी का पानी पिलाते थे जिससे उनके कमर में या शरीर में दर्द ना हो क्योंकि डिलेवरी होने के बार लेडीजों के शरीर में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है उससे दूर करने के लिए उन्हें मेथी का पाउडर खिलाया जाता था अगर आप चाहते हैं कि आप अपने कमर के दर्द से छुट्टी पा सकें तो आप मेथी का सेवन इसी प्रकार से कर सकते हैं आप उसका प्चूर्ण बना करके उसको सादे पानी के साथ रोज तुबा साम एक चमज सुबा और सोने से पहले एक चमज पी लीजेए इसका आपके जल्दी कमर दर्द में आराम मिलेगा आप इसका लड्डू भी बना करके खा सकते हैं गुड के साथ इसको मिक्स कर लीजे और घी जो है घी की कॉंटिटी है उसको थोड़ा कम रखिएगा आप इसका डेली रूटीन अपने डेली डायट में एक लड्डू शामिल कर सकते हैं मौर्नी में आपको ये लड्डू साम को नहीं खाना है आप सुबह इस लड्डू का सेवन करिए आपको जल्दी ही अपने कमर दर्दे से छुटी मिलेगी क्योंकि मेथी जो होता है वो गर्म होता है और हमारे सरीर को अंदर से गर्माहट प्रदान करता है और जैसे हम गरम पानी से सिकाई करते हैं वैसे हमारी दर्द के जगह पर सिकाई करने का भी काम करता है तो आप निथी कार प्रयोग करिए आपको जल्दी कमरदर्द में आराम मिलेगा अगर आप लड़ू का या पाउडर का यूज नहीं करना चाहते हैं तो आप इसे एक ग्लास दूद में एक चमच पाउडर को मिक्स कर लीजे और उसमें एक चमच शहा डाट कर लीजे लगा जाता है उतना ही हमारी इस्कीन पर भी चारचान लगा देता है पर क्या आपको पता है कि हमारे हेल्द के लिए भी बहुत जादा पैनिफिशल है आपको किसी भी तरीके का दर्द हो आपको घुटनों में दर्द हो आपको कमर में दर्द हो आपके हाथ पैरों में दर्द हो रहा हो, जोडों में दर्द हो रहा है, हल्दी उस चिसको दूर करने में काफी ज़्यादा लाफ कारी है आप इसका रोज दूद पीजे, गुनगुना दूद रखे, उसमें एक चमच हल्दी मिला लिजे, सुबा साम इस दूद का आप सेवन करिए, आपको जल्दी ही अपने सारे दर्दों से आराम मिल जाएगा और कमर दर्द से की तो छुट्टी हो जाएगी सो आज के इस वीडियो में मैंने आपको जितने भी टिप्स और ट्रिक्स पता हैं, अगर आप उसे रगलर बेसेस पे फॉलो करते हैं, अपने कमर दर्द को दूर करने के लिए, तो आपको जल्दी ही उससे आराम मिलेगा, आपको डॉक्टर के चक्कर नहीं लगाने पड़ बिल्कुल मत भूलिएगा, अपने फ्रेंट्स फैमिली के साथ मेरे इस वीडियो को शेयर करिएगा, मैं मिलूंगे अपने नेक्स वीडियो में, बाई